तो अगर आप इस परिवार के सदस्य नहीं बने हैं तो परिवार के सदस्य जरूर बन जाइएगा, परिवार के सदस्य जरूर बन जाइएगा, ताकि जितने भी हमारे सेशन हो उनको सबको आपको नोटिफिकेशन मिले और आप उनको सबको पहले देख पाएं, इसलिए बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। ये हमारे Telegram link है, हमने बार कोड क्रिएट करे हैं। बार कोड इसलिए क्रिएट करे हैं कि आप इस बार कोड को स्कैन करके सीधे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हो। आप बार कोड से स्कैन करके सीधे हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हो, चाहे इस पे जुड़ो या उस पे जुड़ो, आपको पीडीएफ दोनों पर बराबर मिलेगी, किसी में कोई दिक्कत नहीं आएगी। राम स्वरूप जी कैसे हैं आप? अमित चंद जी स्वागत आपका, कैसे हैं? सुमन यादव जी स्वागत आपका, कैसे हैं आप? पहला चैप्टर है हमारा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति एक ऐसा टॉपिक है जिसमें राजस्थान का और भारत का कोई भी exam ऐसा नहीं है जहां इस टॉपिक से क्वेश्चन ना आते हो। मनोज, सारी समस्याएं हल हो जाएगी, बस उस विश्वास रखो अपने ईश्वर पर। आपकी मैं प्रॉब्लम जानता हूं और थोड़ा सा हिम्मत रखो आप। हिम्मत अगर आप रखेंगे, अगर ईश्वर पर विश्वास रखेंगे, और कुछ सहना पड़ सकता है। माता सीता को भी बहुत सारी यातनाएं सहनी पड़ी। जब रावण हरण करके लेके गया था तो बहुत लंबा समय उन्हें रावण के यहां राक्षसनियों के, राक्षसनियों के बीच में रहना पड़ा, लेकिन उन्हें प्रभु राम पर विश्वास था और अपने आप पर विश्वास था कि एक दिन प्रभु राम आएंगे और वो उनको बचाएंगे। तो बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। आपकी समस्याएं बहुत बड़ी हो सकती हैं, हर व्यक्ति की बहुत बहुत बड़ी बड़ी समस्याएं हो सकती है, लेकिन याद रखिए कोई भी समस्या इतनी बड़ी नहीं है जो आपसे बड़ी हो। आपके हौसले से बड़ी कोई समस्या नहीं है। हिमालय, माउंट एवरेस्ट बड़ा नहीं है, बछेंद्री पाल बड़ी है, क्योंकि बछेंद्री पाल के हौसलों के आगे एवरेस्ट छोटा हो जाता है। तो आपके हौसलों से ज्यादा बड़ी कोई समस्या नहीं है, बस उसको हारने मत दीजिएगा, टूटने मत दीजिएगा। आप हर समस्या का सामना कर सकते हैं। जीवन में समस्या आएगी, चली जाएगी, अगर हम हार मान गए तो वो समस्या कभी अंत नहीं होगी। तो बस आपको समय मिलता है, जब मिलता है, जैसे मिलता है, मेहनत कीजिए, पढ़िए। एक बार अपने अंदर शिक्षा की अलग जग जाएगी और उस शिक्षा का हमें परिणाम मिल जाएगा। इसके बाद जीवन की सारी समस्याएं हल हो जाएगी। हो सकता है कि आज हर बच्चे के परिवार की बहुत सारी समस्याएं हैं, किसी लड़की की कुंवारी है उसकी भी समस्याएं हैं, विवाहित है उसका भी समस्या है, लड़का अगर विवाह नहीं हुआ है तो उसकी भी बहुत सारी समस्या है, और विवाहित है और नौकरी नहीं लगा है तो उसकी भी बहुत सारी समस्याएं हैं। लेकिन इन सारी समस्याओं का हल क्या है? इन सारी समस्याओं का हल है नौकरी।
जॉब लग जाएगी, आपके जो विरोधी हैं, आपके जो प्रतिद्वंदी हैं, आपके जो बुरा चाहने वाले हैं, वो सब आपकी तरफ उसी प्रकार भिन भिनाने लगेंगे जिस प्रकार शहद पर मधुमक्खियां भिन भिनाती है। अभी आपके पास शहद नहीं है और वो शहद क्या है? गवर्नमेंट जॉब है। अगर वो शहद आपके पास आ जाएगा तो वो सारे लोग जो आपसे आज आपके लिए परेशानियों का कारण बन रहे हैं, वो आपके इर्द गिर्द चारों तरफ जो है वो मधुमक्खियों की तरह भिनभिनाएंगे। बस थोड़ा सा समय और इंतजार कीजिए, आएगा सही समय। चलिए करते हैं शुरुआत। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में बात करते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत करें उससे पहले की पृष्ठभूमि देख लीजिएगा। आप सब जानते हैं पीछे भी हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पढ़ चुके हैं और आपने पर्सनली भी इस टॉपिक को बहुत बार पढ़ लिया होगा। ओम प्रकाश पटेल जी जय भीम, कैसे हैं आप? मनु saini जी स्वागत आपका। राम स्वरूप जी कह रहे हैं कुंवारे लोगों की समस्या, कुंवारे लोगों को ज्यादा समस्या हुआ है। ऐसा है मन, आ, राम स्वरूप जी, हर व्यक्ति को अपनी, आज क्या है कि वैसे संडे है, टॉपिक से ज्यादा बात ही कर रहे हैं हम, लगभग दस मिनट हो चुकी है बातें बातें में, लेकिन फिर भी आपको अपने अनुभव से कह देता हूं कि मेरा पर्सनल मानना है कि ऐसा नहीं कह रहा हूं कि कुंवारे लोगों की समस्या है नहीं, बट कुंवारों की अपनी समस्या है और शादीशुदा लोगों की समस्या टू एक्स हो जाती है। क्योंकि मैं शादीशुदा हूं और मैं बहुत समय बेरोजगारी रहा हूं और अभी बेरोजगारी हूं, तो मुझे पता है भाई समस्या हर व्यक्ति के है, इस सृष्टि में कोई नहीं है जिसके समस्या नहीं है। बस आप उस समस्या को समस्या के तरह ना लीजिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बस सोचिए कि जिस प्रकार आपकी साइकिल का टायर घूमता है ना, उसी प्रकार ये समस्या, समस्या हल होना, समस्या आना, ये वैसे ही घूमती जाएगी और सब कुछ ठीक हो जाएगा। अब बाकी बच्चे कह रहे हैं कि सर बातें तो बहुत होगी, अब करो स्टार्ट। बिल्कुल सहनाज जी करते हैं स्टार्ट। कैसे हैं आप? देखिए, मुगल साम्राज्य के पतन के पश्चात देश में उत्पन्न अराजकता से राजस्थान भी अछूता नहीं रहा। आप सब जानते हैं कि औरंगजेब मुगल एम्पायर का अंतिम वो ऐसा शासक, योग्य शासक था जिसने मुगल एम्पायर को एक कड़ी में बांधे रखा। जैसे ही औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है, मामला उसी प्रकार बिखर जाता है जैसे माला, माला जो होती है मोतियों की, उसका धागा अगर टूट जाता है तो किस प्रकार मोती बिखर जाते हैं, एक एक मोती हो जाता है ना। तो औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल एम्पायर बिखर जाता है और कोई कोई केंद्रीय सत्ता जो है वो बसती नहीं है। और ऐसी कंडीशन में पूरे भारत में एक तरीके से अराजकता फैल जाती है और इसी अराजकता के चलते राजस्थान भी इस अराजकता से अछूता नहीं रहा। औरंगजेब की मृत्यु से उत्पन्न शक्ति की रक्त को मराठा ने भर दिया। अब इस चीज का फायदा दो लोगों ने उठाया। सबसे ज्यादा जो फायदा उठाया मुगलों के विध्वंस का या औरंगजेब की मृत्यु का जो सबसे ज्यादा फायदा उठाया कुछ समय के लिए मराठों ने उठाया, लेकिन जो सबसे ज्यादा फायदा उठाया वो उठाया किसने? अंग्रेजों ने उठाया। लेकिन उससे पहले क्या किया? अंग्रेजों से पहले मराठा कुछ समय के लिए जो है वो मुगल एम्पायर को या मुगल जो रिक्त हुआ था स्थान, उसको उन्होंने अपने पद से भरने का जो है प्रयास किया। मराठों ने दक्षिण में प्रभुत्व स्थापित करने के पश्चात मालवा और गुजरात में अपना प्रभाव स्थापित कर लिया था। अतः अब उनके लिए राजस्थान में प्रवेश करना सहज हो गया था। मई 1771 में प्रथम बार मराठों ने मंदसौर के निकट मेवाड़ी क्षेत्र से धन एकत्रित किया। बहुत प्यारा क्वेश्चन है। मराठों ने सबसे पहले मंदसौर, मंदसौर के पास जो मेवाड़ी क्षेत्र है, मेवाड़ का पार्ट है, वहां से क्या किया, पहली बार मई 1711 में क्या किया, धन इकट्ठा किया, यानी लूटपाट की। इस घटना से चिंतित होकर उदयपुर के महाराणा संग्राम सिंह ने पहले जयपुर के शासक जय सिंह और बाद में मुगल बादशाह महमूद शाह मोहम्मद शाह से मराठा समस्या के बारे में विचार विमर्श किया कि भैया मराठा हमारे इलाके में क्या कर रहे हैं, लूटपाट कर रहे हैं, तो कैसे उनसे जो है हम बचे, कैसे उनसे हमारी रक्षा होगी। इसके बाद देखिएगा क्या होता है। 1724 के बाद राजस्थान में मराठा आक्रमणों में तेजी आ गई और इसी बीच अप्रैल 1734 में बूंदी के पदनियुक्त शासक बुद्ध सिंह ने मराठा सहायता प्राप्त करके दलेल सिंह को जो है वो, दलेल सिंह को क्या बैठा दिया, गद्दी पर बैठा दिया। इस पूरे चीज को हम समझेंगे। अभी हम 1 अप्रैल से जो सेशन शुरू करने वाले हैं उसमें हम आपके लिए डिटेल सेशन टॉपिक वाइज भी करने वाले हैं और उसमें जब हम आपको राजस्थान के एक टॉपिक है, रीट लेवल फर्स्ट में भी है और रीट लेवल सेकंड में भी है, राजस्थान के प्रमुख राजवंश, और ये आपके मेन exam में भी काम आएगा। तो राजस्थान के प्रमुख राजवंश जब हम टॉपिक करेंगे तो उसमें हम जब जयपुर और बूंदी पढ़ेंगे तो मैं आपको इसके बारे में और ज्यादा विस्तार से भी बताऊंगा। ठीक है, अब देखिए आगे, राजस्थान के किसी शासक द्वारा आंतरिक संघर्ष में मराठों को आमंत्रित करने का यह प्रथम अवसर था। यानी अगर बात करें कि अपने इंटरनली मैटर में, अपने आंतरिक विवाद में सबसे पहले अगर राजनीतिक हस्तक्षेप के लिए मराठों को किसी ने आमंत्रित किया था तो वो कौन था? वो थे बूंदी के, बूंदी के शासकों ने किया था। यह प्रथम अवसर था। बाद में तो राजस्थान में मराठों का हस्तक्षेप बढ़ता ही गया। देखिए, कहते हैं कि जब दो भाई लड़ते हैं तो जब दो भाई लड़ते हैं तो उसका फायदा तीसरा उठाता है। यह बात सत्य है कि नहीं सत्य है? राजस्थान के अंदर जब दो दो भाई लड़े तो इसका फायदा किनको पहुंचा? मराठा को पहुंचा। कैसे पहुंचा? कि जब दो भाई लड़ते थे, किसके लिए लड़ते थे भाई? कि सत्ता किसको मिलेगी।
और सत्ता की लालसा में दो भाई लड़ते थे, तीसरा व्यक्ति उनका फ़ायदा उठाता था और वो उन दोनों से पैसे कमाता था। तो मराठा भी ठीक ऐसे ही कर रहे थे। मराठों में भी अलग अलग मराठा थे, होलकर, सिंधिया, इस प्रकार से। तो वो सब क्या करते थे, एक आ जाता था एक भाई की तरफ़ से, दूसरा आ जाता था दूसरे भाई की तरफ़ से, दोनों से पैसे ले जाते थे और दोनों गरीब हो जाते थे। और इसके कारण राजस्थान की आर्थिक स्थिति पर भी बहुत ज़्यादा गहरा प्रभाव पड़ा, आर्थिक स्थिति विकट हो गई। और इसी चीज़ का फ़ायदा फिर बाद में अंग्रेज़ों ने भी उठाया। अंग्रेज़ों ने भी, भी क्या किया, अंग्रेज़ों ने भी यही किया कि दो भाइयों को लड़ाया और उनसे बेनिफिट उठाया। तो हमेशा भाई भाई को राज़ी रहता रहना चाहिए, है ना, लड़ना नहीं चाहिए। अगर लड़ाई हो भी जाती है तो देखो, पढ़ाई आज हम पढ़ रहे हैं, अक्सर हमारे कई बार हमारे घर वाले कह देते हैं कि वर्तमान में जो हम पढ़ाई पढ़ रहे हैं ये हमें कोई आ, नौकरी तो दिला सकती है, लेकिन मानसिक डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। लेकिन अभी जो 2020 की नई शिक्षा नीति की जो एजुकेशन सिस्टम होगा वो बहुत बेहतरीन है, उसका मैंने बहुत गहराई से अध्ययन किया है। आज से 20 साल के बाद यानी जो नेक्स्ट जनरेशन होगी इस जनरेशन के बाद, उसके अंदर काफी ज्यादा बेहतरीन जो है बदलाव हमें देखने को मिलेगा। तो बड़ा है या छोटा है, झगड़े को मिटाया जा सकता है, कैसे? प्यार से हंसकर। तो जब भी परिवार में पति पत्नी का, सास बहू का, भाई भाई का झगड़ा हो जाए, हंस दीजिए थोड़ा सा, हंस के उसको सहन कर लीजिए। एक सहन कर लेगा तो फिर दूसरा कुछ नहीं कर पाएगा। ये बात सही है क्या सहनाज जी बताएँ? ये बात सही है तो बताएँ आप, यस लिख के बताएँ कि हाँ बिल्कुल सही है। कैसे हैं गुड़िया कुमावत जी, स्वागत आपका। 1735 में मालवा पर अधिकार करने के बाद मराठों ने राजस्थान पर आक्रमण करने के लिए एक आसान मार्ग मिल गया। ठीक है, क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है, मराठों ने मालवा पर अधिकार कब किया? 1735 में। मराठों ने मालवा पर अधिकार कब किया? 1735 में। राजस्थान में मराठे कोटा, मेवाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा में घुसपैठ कर वहाँ से धन पाने के बाद कुछ समय तक संतुष्ट रहे, लेकिन शीघ्र ही वे राजाओं शीघ्र ही वे राजाओं को ही नहीं, सेठ साहूकारों को भी लूटने लगे। उन्होंने राजस्थान के नरेशों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना भी प्रारंभ कर दिया। बूंदी, जोधपुर और जयपुर रियासत में उनका प्रवेश इसी बहाने हो गया और धीरे धीरे देखो पूरे राजस्थान के अंदर जो है मराठा परेशानी का कारण बनते गए। ठीक है, इसके बाद देखिएगा, नादिर शाह के आक्रमण के समय भी मराठों ने हिंदू धर्म के नाम पर राजस्थान के राजाओं को संगठित करने का प्रयास किया, लेकिन मुगल दरबार की दलबंदी के कारण राजपूत शासक भी जो है परस्पर लड़ने लगे। इस प्रकार केंद्र में उत्पन्न शून्यता की पूर्ति के लिए मराठों ने राजस्थान में आने लगे, मराठे राजस्थान में आने लगे। साहू ने पेशवा बाजीराव को राजस्थान के चौथ और सरदेशमुखी प्राप्त करने का आदेश दिया। 1732 में सवाई जयसिंह जो मालवा का सूबेदार बना, उसे मराठों से मराठों ने घेर लिया।
कब? 1732 में। जयसिंह ने पराजय स्वीकार कर ली और 28 परगने मराठों को जो है दे दिए थे। याद रखना, जयपुर का शासक था सवाई जयसिंह, उसको मालवा का सूबेदार बनाया गया था और उस मालवा को किसने घेर लिया था? मराठों ने घेर लिया था। और फिर मराठों ने जो है वो क्या, मराठों के सामने जयसिंह हार मान लेता है और उनको 28 परगने जो है वो दे देता है। इसके बाद 1761 से लेकर और सत्रह सौ इक्यानवे के मध्य राजस्थान में राजपूत शासकों की कमजोर स्थिति के कारण विभिन्न राज्यों पर जो है मराठों का प्रभुत्व हो गया। राजस्थान में बढ़ते मराठा हस्तक्षेप ने जयसिंह तथा अन्य राजपूत राजाओं की आंखें खोल दी और मराठों से मुक्ति पाने के लिए धन का सहारा लिया गया। पर जब धन लेने के बाद भी मराठों ने मालवा को खाली नहीं किया तो पुनः संगठित प्रयास किए जाने लगे। अब पहले तो जो राजस्थान के राजपूत थे उन्होंने सोचा कि यार मराठा बहुत ज्यादा परेशान कर रहे हैं, तो इन्होंने सोचा कि थोड़ा लालच दे देते हैं और इन्होंने क्या किया, मराठा को क्या किया, धन का लालच दिया कि आप हम पर आक्रमण मत करो। जैसे मैं पहले भी बता चुका हूं कि शोले मूवी आपने देखी है, तो उसमें गब्बर क्या कहता है कि यह रामगढ़ वालों, अगर तुम्हें कोई गब्बर के आतंक से बचा सकता है तो वो गब्बर खुद है। अरे यार नगेंद्र क्या बात करते हो, हम आपको कैसे भूल सकते हैं? आप अपने भाई को भूल सकते हो, आप हमारे परिवार के सदस्य हो। हमने परिवार कहा है नगेंद्र तो इसलिए नहीं कहा है कि केवल कहने के लिए परिवार कह दिया। आप हमारे परिवार के सदस्य हो, ये एक अलग बात है कि हम उस तरीके से मिल नहीं पा रहे हैं जैसे पहले मिलते थे, ये अलग बात है। ये वक्त की परिस्थितियों की जो है वो बात है कि हम वैसे नहीं मिल पा रहे हैं जैसे पहले मिलते थे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि हम आपको भूल गए हैं। आप पहले भी हमारे परिवार के सदस्य थे, आज भी आप हमारे परिवार के सदस्य हो, और आप जब गवर्नमेंट टीचर बन जाओगे तब भी हमारे परिवार के सदस्य ही रहोगे। अगर भूलोगे तो आप भूल सकते हो, हम नहीं भूलेंगे भाई, ठीक है। अतः जुलाई 1734 में इन्होंने क्या किया, जयपुर, जोधपुर, उदयपुर, कोटा, किशनगढ़, नागौर, बीकानेर के शासक मेवाड़ के हुरडा नामक स्थान पर क्या होते हैं, इकट्ठे होते हैं। कब? 1734 में। और 17 जुलाई 1734 को एक संधि पत्र पर क्या करते हैं, हस्ताक्षर करते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि हुरडा सम्मेलन कब हुआ? 17 जुलाई 1734 को हुआ, ठीक है। और इसमें क्या तय किया गया, एक संधि पत्र बनाया गया जिसमें यह कहा गया कि मेरा दुश्मन तुम्हारा भी दुश्मन माना जाएगा। यानी अगर कोई जोधपुर का दुश्मन है तो वो मेवाड़ का भी दुश्मन है, जयपुर का भी दुश्मन है। अगर कोई जोधपुर का दोस्त है तो वो मेवाड़ का भी, यानी दोस्त का दोस्त दोस्त और दोस्त का शत्रु शत्रु होगा। बट राजस्थानी राजपूत शासकों में एकता का अभाव था और व्यक्तिगत स्वार्थ के कारण जो है वो ये संधि चल नहीं पाई और असफल हो गई। 1735 में मुगल सम्राट और राजपूत शासकों की सेनाओं ने मराठा को खदेड़ने का पुनः असफल जो है प्रयास किया। पेशवा अक्टूबर पंद्रह सौ सत्रह सौ पैंतीस में उत्तर भारत की यात्रा पर निकला और उसने महाराणा जगत सिंह को, जगत सिंह का आतिथ्य स्वीकार किया और उपहार तथा चौथ को, चौथ का समझौता हुआ। फिर वहां वह जयपुर आया। जयपुर के जय सिंह ने मराठा और मुगल सम्राटों में समझौता करवाना चाहा, पर वह असफल रहा। पेशवा की राजस्थान यात्रा का परिणाम यह निकला कि मुगलों के साथ साथ राजपूत मराठों के भी करदाता बन गए। 1738 ईस्वी में मुगल सम्राट की ओर से निजाम को बिना युद्ध किए ही दुराह दुराहसाय की अपमानजनक संधि जो है वो करनी पड़ी। क्या होता है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि दुरास दुराहसराय की संधि कब हुई? दुराहसराय की संधि कब हुई? देखो आज तक शायद ही आपने ये क्वेश्चन किसी गाइड में देखा होगा। 1738 के अंदर हुई। किसके मध्य हुई थी? मुगल सम्राट की ओर से निजाम, मुगल सम्राट और निजाम के मध्य हुई थी। और मुगल, मुगलों की ओर से तो क्या थे, निजाम था, और इधर राजपूत मराठों की ओर से, इन दोनों के मध्य ये संधि अपमानजनक संधि जो हुई, जिसके कारण मराठों को मालवा की सूबेदारी और 50 लाख रुपए प्राप्त हुए। यानी इस संधि में मराठा जीत जाते हैं, मराठाओं की शर्तों को मान लिया जाता है और 50 लाख रुपए और मालवा की सूबेदारी उन्हें दे दी जाती है। 1742 में मराठों ने मारवाड़ के, मारवाड़ में प्रविष्ट होकर सोजत, रायपुर, जेतारन परगनों में चौथ वसूल प्रारंभ कर दिया। अब आपके समझ में ये आ रहा होगा चौथ क्या है। तो ये जो मराठा थे ये किसी क्षेत्र से जो कर वसूल करते थे, जो क्षेत्र इनका अधिकार नहीं होता था, लेकिन वहां के लोगों को डराकर, डराकर जो पैसा ये लेते थे, डराकर जो पैसा लेते थे उसे क्या कहा जाता था? चौथ कहा जाता था। डराकर जो पैसा लेते थे उसको क्या कहते थे? चौथ कहा जाता था। सत्रह सौ सत्तासी में राजपूतों ने संगठित होकर तुंगा नामक स्थान पर जो है वो मराठों को परास्त किया। तो क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, तुंगा का युद्ध कब हुआ, या फिर क्वेश्चन ऐसा भी पूछ लिया जाता है कि तुंगा का युद्ध किस किस के मध्य हुआ? राजपूत सारे एकत्रित थे और मराठे, तो राजपूत और मराठों के मध्य ये हुआ था और मराठे इसमें परास्त हो गए। सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी के बाद जो है वो मराठों की शक्ति भी धीरे धीरे कमजोर हो गई, क्षीण हो गई और इस समय दक्षिण भारत में अंग्रेजों ने अपने पैर जमा लिए और वे राजस्थान में घुसने लगे। अब देखिए, जैसे मैं आपको बताता हूं कि आप अपने पड़ोसी से परेशान हो, है ना, ये आपका घर है।
और ये वाला जो पड़ोसी है वो आपके घर पे रोज जो है कचरा फेंक रहा है और रोज आपसे इसका झगड़ा होता है। रोज क्या होता है, इससे झगड़ा होता है। तो इधर वाला पड़ोसी जो है आपका, ये इसका भी पड़ोसी है और आपका भी है, ये कहता है कि आप टेंशन मत लो, ये आपके घर पर फेंकता है ना कचरा, मैं इसके घर पर फेंकूंगा और तुम्हारा बदला मैं लूंगा। तो इसने पूछा कि बदले में तुम क्या लोगे? कि कुछ नहीं, जो पैसे तुम इसको देते थे ना वही पैसे मेरे को दे देना। अंग्रेजों ने भी ठीक यही किया। अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने देखा कि राजस्थान के जो राजपूत शासक हैं, राजपूत जो शासक हैं वो मराठों से बहुत ज्यादा परेशान हैं और इस चीज को बेनिफिट के रूप में कन्वर्ट किया अंग्रेजों ने। अंग्रेज आए, राजपूत के राजाओं से कहा कि अरे राजपूत के राजाओं, तुम परेशान क्यों होते हो, आप हमसे संधि करो, हम आपकी सहायता करेंगे, हम लड़ेंगे आपकी तरफ से, हम लड़ेंगे। बचपन में आपको अगर, अगर मुझे याद है, मैं शायद लगभग छठी क्लास में पढ़ता था और एक मेरा बहुत ही निकट का मित्र था, तो एक बार उसको जो है वो क्या हुआ कि वो क्वेश्चन बता नहीं पाया कक्षा में और सर ने उसको कहा कि डंडे पड़ेंगे और ये डंडे तुम्हें खाने पड़ेंगे क्योंकि तुम याद नहीं करके आए हो। तो हमने कहा कि सर इसके, इसके पांति के डंडे मेरे मार दे, मेरे मार दो। और सर भी उस टाइम क्या है जोश जोश में उसके पांते के सात आठ डंडे उन्होंने मेरे मार दिए थे। लेकिन हमारी दोस्ती भयंकर गहरी हो गई इसके कारण। यही होता है जब हम किसी दूसरी चीज से परेशान होते हैं और कोई दूसरा व्यक्ति आता है हमसे इस समय दोस्ती का हाथ बढ़ाने, तो हम ये नहीं सोचते हैं कि यार ये सही कर रहे हैं या ये गलत कर रहे हैं। यही ठीक राजपूत, अब आज हम, आज हम इतिहास की समीक्षा करते हैं तो हमें लगता है कि यार राजपूतों को अंग्रेजों से संधि नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन उस परिस्थिति में रखे सोचो कि एक तरफ राजपूत मराठों से बहुत ज्यादा परेशान हो गए हैं और मराठों के कारण राजस्थान के राजपूतों की आर्थिक स्थिति बहुत ज्यादा विकट हो गई है, क्योंकि वो हर दस पंद्रह दिन के बाद आते थे और पैसे लूट के ले जाते थे। तो अंग्रेज कहीं ना कहीं उन्हें सही लगे उस समय की परिस्थिति के अकॉर्डिंग, और अंग्रेजों के साथ आंखें बंद करके क्या कर लेते हैं, राजपूत के राजाओं ने संधि कर ली। हालांकि इसके दुष्परिणाम जो है वो काफी घातक निकले, काफी जो है वो कष्टदायी निकले। राजपूत शासकों को जब बाद में समझ में आया तो वो कुछ कर भी नहीं पाए, कुछ कर भी नहीं कर पाए थे। आइए चर्चा करते हैं राजस्थान के राज्यों में उत्तराधिकार के संघर्ष और सामंती प्रतिस्पर्धा के कारण उनकी राजनीतिक स्थिति कमजोर हो गई। सत्रह सौ इक्यानवे में अंबाजी।
इंगले ने मेवाड़ के महाराणा के सहयोग, मेवाड़ के महाराणा का सहयोग किया। फलस्वरूप डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ आदि क्षेत्र पर मेवाड़ के महाराणा का अधिकार हो गया। परंतु रियासती घराने आपसी वैमनस्य के कारण अंबाजी इंगले पूर्ण सफलता जो है नहीं प्राप्त कर पाए। सत्रह में मेवाड़ पर चुंडावतों का अधिकार हो गया, अतः उनका अन्य शासकीय समूह के साथ संघर्ष शुरू हो गया। 1802 में अमीर खां पिंडारी ने नाथ द्वारा पर अधिकार कर लिया। बहुत ही प्यारा, धांसू, खतरनाक और सबसे मोस्ट क्वेश्चन बनता है कि अमीर खां पिंडारी ने नाथ द्वारा पर कब अधिकार किया या अमीर खां पिंडारी ने राजस्थान के किस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया था? तो नाथ द्वारा पर इन्होंने अधिकार कर लिया था 1802। और अमीर खां पिंडारी भी मुगलों की तरह ही था। इसका भी काम क्या था? लूटपाट करना। इसका भी बहुत एक आगे मेवाड़ का वाक्य आता है जिसमें इसका जिक्र आता है, वो आगे हम पढ़ेंगे। भीम सिंह रियासती घराने के आपसी वैमनस्य को नियंत्रित नहीं कर पाए और 1803 में मेवाड़ के शासक ने जयपुर नरेश के माध्यम से अंग्रेजों से जो है संधि करने का प्रयास किया, पर वह असफल रहा। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे पहले अंग्रेजों से संधि करने का असफल प्रयास किस शासक ने किया? गायत्री शर्मा जी कैसे हैं आप? तो जयपुर के आ, हाँ सॉरी जयपुर के नरेश, मेवाड़ के शासक ने, मेवाड़ का शासक कौन था? भीम सिंह। इसने जयपुर के नरेश के माध्यम से जो है वो क्या करने का प्रयास किया? संधि करने का प्रयास किया, पर वह असफल रहे। सत्रह सौ तिरानवे से लेकर सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी से 1813 के मध्य जो है वो जोधपुर की अर्थव्यवस्था, जोधपुर की अव्यवस्था का मुख्य कारण सामंती प्रतिस्पर्धा, संकीर्णता एवं उत्तराधिकार का संघर्ष था। दोनों ही पक्षों में भाड़ेती सैनिक, ये भाड़ेती क्या होते हैं? भाड़े के सैनिक, यानी पैसे देकर सैनिक बुलाए हुए थे कि तुम मेरे तरफ से लड़ लेना। उसने कहा कि ये लो हजार रुपए, तुम दो घंटे के लिए मेरे लिए लड़ोगे। उसने कहा ये लो दो हजार रुपए, तुम दो घंटे के लिए मेरे लिए लड़ोगे। इस प्रकार के जो सैनिक होते हैं वो भाड़ेती सैनिक कहलाते हैं। क्लास का टाइम जो है ओम प्रकाश जी वो साढ़े आठ बजे है, ठीक है। परिणाम यह होता है कि आर्थिक संकट से जो है वो जोधपुर घिर जाता है। राजस्थान के शासकों ने मराठा के बढ़ते आतंक से मुक्ति पाने के लिए मराठों के शत्रु अंग्रेजों से मित्रता करने का प्रयास शुरू कर दिया। सर्वप्रथम जयपुर के महाराजा पृथ्वी सिंह ने सत्रह सौ छिहत्तर में अपनी एक प्रतिनिधि, अपने एक प्रतिनिधि को गवर्नर जनरल के पास भेजा और अंग्रेजों से मैत्री की इच्छा प्रकट की। जोधपुर राज्य ने भी ऐसा ही प्रयास किया, पर वह सफल नहीं हुआ। 1803 ईस्वी में अपनी नीति में परिवर्तन कर अंग्रेज भी राजपूत राज्यों से संधि करने के इच्छुक हो गए। अब 1803 से पहले राजपूत जो राजा थे वो अंग्रेजों से संधि करने का प्रयास कर रहे थे और वो बार बार अंग्रेजों को निमंत्रण भेज रहे थे कि आप हमसे संधि कर लीजिए, आप हमसे संधि कर लीजिए। बट कंडीशन क्या थी कि उस समय अंग्रेज जो थे वो दक्षिण के राज्यों में कहीं ना कहीं व्यस्त थे और इन्होंने राजस्थान पे ध्यान नहीं दिया। फिर फाइनली जो है वो अंग्रेजों ने अपनी नीति में परिवर्तन किया और उनको लगा कि ये सही अवसर है, अगर हमें उत्तर भारत में अपने साम्राज्य का प्रसार करना है, अंग्रेजों ने सोचा कि अगर हमें उत्तर भारत में अपने राज्य का प्रसार करना है तो राजपूतों से संधि करना सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि राजपूत शासकों का इतिहास आप देखोगे, चाहे मुगल शासक रहे हो या फिर दिल्ली में किसी का भी शासक हो, जिसने राजपूतों, जिसका साथ राजपूतों ने दे दिया वह दिल्ली का शासक आसानी से शासन कर पाया। क्योंकि दिल्ली में मुगलों का शासन रहा जरूर, लेकिन मुगलों के लिए अधिकतर जो लड़ाइयां लड़ी, जो युद्ध किए, जो संधियां की, वो राजपूत शासकों ने ही की। यानी हम ये कह सकते हैं कि मुगलों ने जो निशाने अपने शत्रुओं पर साधे या मुगल एम्पायर जो इतना बड़ा खड़ा हुआ, उसमें सबसे बड़ा जो योगदान था वो राजपूत के राजाओं का ही था। योगेश कह रहे हैं कि सर आप मेरे कमेंट नहीं देखते हो, क्यों योगेश? ये बात भाई योगेश के मारे जोटी खोल ले गयो कि थारा कमेंट कौन देखा मैं? आपने कमेंट किया है एक अब तक, ठीक है, इसके अलावा पहले आपने कोई कमेंट ही नहीं किया, तो देखने की बात कैसे होगी बताओ, कैसे देखूंगा मैं? जब आपने कमेंट किया तो हमने कमेंट आपका पढ़ा और आपका नाम भी पढ़ दिया, तो बताओ के थे हमारी झोटी खोल के ले गया योगेश जी। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, हमारे लिए सभी बच्चे एक समान है और सभी हमारे परिवार के ही क्या है, सदस्य हैं। हमारी बुक का कोई नाम नहीं है, हम वही बुक पढ़ाते हैं जो सफलता तक लेके जाए। और ये बुक है हमारी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड आरबीएसई कक्षा छह से लेकर और बारह तक की हम पढ़ रहे हैं। और हमारी मार्केट में भी कोई बुक नहीं है, हमारी मार्केट में भी कोई बुक नहीं है अभी के लिए, मैं आपको बता देता हूं, क्योंकि मेरा टारगेट है कि बुक तब तक नहीं निकालेंगे जब तक मेरे परिवार के बच्चों का सिलेक्शन ना हो जाए और वो खुद लोगों को ये ना कहने लगे कि यार यहां से हमने पढ़ा था और तुम भी पढ़ लो, तब फिर बुक निकालने का मजा आएगा। ऐसे बुक नहीं निकालेंगे हम। नवंबर 1803 में अंग्रेजों के सेनापति लॉर्ड लेक ने राजस्थान के उत्तरी पूर्वी सीमा पर स्थित लास, लासवाड़ी के रण क्षेत्र में सिंधिया को निर्णायक रूप से जो है परास्त कर दिया था। तो अंग्रेजों ने सिंधिया को कहां परास्त किया था? लासवाड़ी युद्ध के अंदर, है ना, लासवाड़ी युद्ध के अंदर। कब? नवंबर 1803 में। कब? नवंबर 1803 में। और यह जो पराजय थी मराठों की, वो कहीं ना कहीं राजस्थान के राजपूतों के लिए एक बहुत बड़ी आशा थी कि अरे वाह, अंग्रेजों ने किसको हरा दिया? मराठों का। अर्थात इसका निष्कर्ष यह निकलता है कि अगर अंग्रेजों से हमारी संधि हो जाती है तो अंग्रेज हमारी भी रक्षा कर देंगे, अंग्रेज हमारी भी रक्षा कर देंगे। मराठों की इस पराजय ने राजपूत शासकों के लिए जो है मराठों की अधीनता से मुक्ति का स्वर्ण स्वर्णावसर प्रदान कर दिया और 1803 ईस्वी में संधि की शर्तों में तय किया गया कि दोनों एक दूसरे के प्रति जो है मैत्रीपूर्ण व्यवहार रखेंगे। कंपनी इन राज्यों से खिराज नहीं लेगी और आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप जो है वो नहीं करेगी। ये संधि थी। इन राज्यों की सुरक्षा का दायित्व कंपनी पर होगा और इन राज्यों से विवाद कंपनी की सहायता से ही सुलझाए जाएंगे। भरतपुर, अलवर, जयपुर, जोधपुर आदि ने इन संधि पर जो हस्ताक्षर कर दिए और 1811 में सेनेट के स्थान पर चार्ल्स मेट, मेटोफ दिल्ली के रेजिडेंट बनते हैं और उसने गवर्नर जनरल लॉर्ड मिंटो को सुझाव दिया कि मराठा, अमीर खां और पिंडारियों की विध्वंसकारी कार विध्वंसकारी कार्रवाई को समाप्त करके करने के लिए ब्रिटिश संरक्षण में राजपूत राज्यों का एक संघ बनाया जाए। कौन था ये? चार्ल्स मेटको मेटोफ। चार्ल्स मेटोफ ने ये अधिकार आ, मिला इनको कि आप जो है वो पिंडारियों को नष्ट करने के लिए, मराठाओं की शक्ति को रोकने के लिए राजपूत राज्यों के साथ मिलकर एक क्या बनाएंगे, एक संघ बनाएंगे। नगेंद्र जी ऐसा तो नहीं कह सकते, देखिएगा कि ये बात आपकी ठीक है, अंग्रेज कभी चाहते नहीं थे कि भारत आजाद हो, लेकिन परिस्थितियां बदली, भारत के लोगों में जब शिक्षा आई, भारत के लोगों को अपने अधिकारों का पता चला, तो अंग्रेज समझ गए कि अब हमें यहां से जाना पड़ेगा। और कोई वो अपनी मर्जी से ही गए थे एक तरीके से। लास्ट में सिचुएशन ऐसी आ गई थी, सेकंड वर्ल्ड के वॉर में अंग्रेज जो हार जाते हैं, वहां का प्रशासन भी बदल जाता है और कहीं ना कहीं परिस्थितियां ऐसी बन जाती है कि भारत में उनके लिए अब जो है वो विकट परिस्थितियां हो सकती है। तो भारत के लोग उनको लात मार के निकाले अंग्रेजों को, उससे पहले ही वो समझदार थे, चले गए, है ना। चार्ल्स मेटकॉफ, देखो आपकी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड में मेटोफ लिखा हुआ है, कहीं जगह मेटकॉफ भी लिखा हुआ है।
आगे बढ़ते हैं। तत्कालीन गवर्नर लॉर्ड हेस्टिंग सभी विरोधियों का दमन करके भारत में कंपनी की सर्वोच्च सत्ता स्थापित करना चाहता था, किंतु तभी यह यह तभी संभव था जब होलकर और सिंधिया को उनके राज्यों में, उनके राज्यों तक सीमित कर दिया जाता और पिंडारियों की शक्ति का दमन किया जाता। इसके लिए राजपूत राज्यों को संरक्षण में लेना अंग्रेज़ों के लिए अनिवार्य था, क्योंकि ये राज्य ही सिंधिया, होलकर और पिंडारियों के प्रभाव क्षेत्र में थे। अतः अंग्रेज़ों ने 5 नवंबर 1817 में होलकर को एक नई संधि करके राजस्थान के राज्यों के साथ संधि करने का अधिकार प्राप्त कर लिया। इधर मेटकोफ, हाँ यहाँ पर देखिए मेटकोफ नाम लिखा हुआ है, सही है, वहाँ पर शायद टाइपिंग मिस्टेक है। मेटकोफ, मेटकोफ का निमंत्रण मिलते ही करौली, कोटा, उदयपुर, बीकानेर, किशनगढ़, जयपुर, जैसलमेर आदि ने कंपनी से संधि कर ली। सबसे अंत में 1823 में सिरोही राज्य ने संधि की। इस प्रकार 1817 से लेकर और 1823 के दौरान राजस्थान पर स्थापित यह ब्रिटिश आधिपत्य उन्नीस सौ सैंतालीस के स्वतंत्रता प्राप्ति तक जो अक्षुण्ण चलता रहा। यानी 1823 से लेकर और उन्नीस सौ सैंतालीस तक अंग्रेज़ों ने राजस्थान के राजाओं पर क्या किया, एक तरीके से शासन किया, उनको अपना गुलाम बनाकर रखा। अब देखिए क्या होता है, अगली परिस्थिति को समझने का प्रयास करते हैं। अगली परिस्थिति की बात करते हैं तो 19वीं सदी के आरंभ में 20 रियासतें थी, इसमें से 17 राजपूत रियासतें थी और दो जो थी वो जाट और एक जो थी वो मुस्लिम शासक था, टोंक जो थी मुस्लिम रियासत थी। तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है राजस्थान में कुल कितनी रियासतें थी? 20 रियासत थी। कब? 19वीं सदी में। इसमें से 17 जो थी वो तो क्या थी, राजपूत थी, दो जो थी वो जाट थी और एक जो थी वो क्या थी, मुस्लिम थी। ये जरूर याद रखना आप। अब देखिएगा यहां, यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं विद्वान साथियों, यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहां से क्वेश्चन पूछे जाते रहे, जैसे कि कौन कब शासक था। जैसे कि कोटा रियासत का जो शासक था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वो था राम सिंह, याद रखना ये। जोधपुर का शासक था तख्त सिंह, भरतपुर रियासत का शासक था जसवंत सिंह, उदयपुर का था स्वरूप सिंह, जयपुर का था राम सिंह द्वितीय, सिरोही का शिव सिंह था, धौलपुर का शासक था भगवत सिंह, बीकानेर रियासत का शासक था सरदार सिंह, करौली रियासत का शासक था मदन पाल, टोंक रियासत जो थी एकमात्र मुस्लिम रियासत थी।
एकमात्र मुस्लिम रियासत थी टोंक। बूंदी रियासत में थे राम सिंह। याद रखना, राम सिंह तीन जगह थे। राम सिंह बूंदी में थे, राम सिंह जो थे वो कोटा में थे, और राम सिंह द्वितीय जो थे वो जयपुर में थे, याद रखना। अलवर रियासत में थे विनय सिंह। क्वेश्चन पूछा जाता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय अलवर के शासक कौन थे? तो विनय सिंह थे। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी, उसमें आपको सब कुछ स्पष्ट दिखेगा। जैसलमेर रियासत के जो शासक थे वो थे रणजीत सिंह। झालावाड़ रियासत के जो शासक थे वो थे पृथ्वी सिंह। प्रतापगढ़ रियासत के जो शासक थे वो थे दलपत सिंह, और बांसवाड़ा के थे लक्ष्मण सिंह, और डूंगरपुर के थे उदय सिंह। ये आपको याद रखना है। ये लिस्ट पूरी की पूरी आपको हमारी पीडीएफ में मिल जाएगी और इसको आप याद रख सकते हैं बहुत आसानी से। इसमें ज्यादातर किन किन को याद रखना है, वैसे तो आपको सभी पढ़नी है, लेकिन मोस्टली आपको जैसे जोधपुर, जयपुर, भरतपुर, जहां जहां अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई, कोटा वगैरह, उस रियासतों का आपको नाम जो हो, शासकों का नाम आपको याद होना चाहिए। इसके बाद देखिएगा आगे चलते हैं, संधि की शर्तें क्या थी, अंग्रेजों ने जो संधि की थी उसकी क्या कंडीशन थी, आइए इस पर थोड़ा सा चर्चा करते हैं। संधि द्वारा संधि द्वारा रियासतों रियासती शासकों ने अंग्रेजों की सर्वोच्च सत्ता जो है स्वीकार कर ली थी। यहां से हम कल पढ़ेंगे, संधि की शर्तों से हम कल पढ़ेंगे, कल पढ़ेंगे। और एक अप्रैल से एक अप्रैल से डेली की पांच घंटे की क्लासें हम शुरू करने जा रहे हैं। एक अप्रैल से डेली की पांच क्लासें हम शुरू करने जा रहे हैं। देखिए यहां पर देखिए आप, उन्नीसवीं सदी के आरंभ में बीस रियासतें थी। वो उन्नीस जो बात पढ़ रहे हो आप, वो थी एकीकरण के समय। उन्नीस एकीकरण के समय थी। एकीकरण के समय उन्नीस रियासतें, तीन एक केंद्र शासित प्रदेश और तीन ठिकाने थे, ठीक है।